हलो फ्रेंड्स, तार्गेट UPSC मेंस 2020-2021 में आपका स्वागत है आज हम अपने डिस्कसन में भारते उभ्भोक्ता संरक्षन अधिनियम के कुछ महत्तपन प्राउधानों पर वात करेंगे आप जानते हैं 20 जुलाई 2020 को उभ्भोक्ता संरक्षन अधिनियम 2019 लागू हो गया है आप हमारे इस डिस्कसन को GSP पट्टू के सरकारी नीतियों और विभिन छित्रों में विकास के लिए हस्त छेप और उनके अभिकल्पन तथा क्रियानवेन के कारण उत्पन विसे से जोड़कर देख सकते हैं उभ्भोक्ता संरक्षन अधिनियम 2019 जिसको राष्ट्रपती के द्वारा 2019 अगस्त में ही अनुमती दे दी गई थी इससे पहले भारत में उभ्भोक्ताओं के हीतों को सुरक्षित करने के लिए उभ्भोक्ता संरक्षन अधिनियम 1986 बनाया गया था उसी को प्रतिस्थापित करने के लिए एक नया कानून बनाया जाता है और उसे ही उभ्भोक्ता संरक्षन अधिनियम कहा गया है आपको ये भी याद रखना है कि ये किस दिन लागू हुआ था क्योंकि state PCS निश्चित है किसी ना किसी state PCS में जो आने वाले कुछ ही दिनों में सुरू होंगे उसमें पूछा जा सकता है इस अदिनियम के अंतरगत उभोकता की परिभाशा को सबसे पहले बताया गया है ये प्रेलिम्स में भी statement की रूप में पूछा जा सकता है में उसमें यदि कोई प्रश्न आता है तो आपको इस परिभाशा को लिखना है तो आप याद रखेंगे उभोकता कौन है कोई भी वेक्ति जो किसी वस्तू या फिर सेवा को अपने उप्योग करने के लिए खरीदता है तो उसे उभोकता कहा जाएगा उसमें यानि कि उभोकता के अंतरगत उन वेक्तियों को शामिल नहीं किया गया है जो किसी वस्तू या तो सेवा को खरीदने के बाद उसे किसी तीसरे वेक्ति को बेच देते है इसे आप ध्यान रखेंगे चाहे वो खरीद या विक्री इलेक्ट्रोनिक तरीकों से किया जाता हो टेली शोपिंग के माध्यम से किया जाता हो यानि कि online या offline किसी भी माध्यम से किया जाता हो लेकिन उसको उपयोग करने के लिए किया जा रहा हो तो उसे उपभोकता कहा जाएगा तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे इससे जुड़े जो कुछ अधिकार की बात की गई है मतलब जो अधिकार इस अधिनियम के अंतरगत उपभोकताओं को उपलब दिकराया गया है वो कौन से अधिकार है फ्रेंड्स अधिनियम के अंतरगत जो उपभोकता हैं उन लोगों को 6 अधिकारों को दिया गया है आप जानते हैं fundamental जो हमारे rights हैं वहाँ पर भी 6 अधिकार है यहाँ पर भी 6 अधिकार दिया गया है आपको याद हो गया यहाँ पर बताया गया है कि सुरक्षा का अधिकार उभोकताओं को है सूचना प्राप्त करने का अधिकार उभोकताओं को है चुनने और निर्ने लेने का अधिकार उभोगताओं का है यानि कि आप खरीदने के लिए जाएंगे कोई आपसे जवरजस्ती नहीं कर सकता कि आपने सामान देख ली क्यों नहीं खरीद रहे हो मेरा सामान खरीद लो उसको छोड़ दो नहीं कर सकता आपके उपर डिपेंड करता है कि आप उस सामान को खरीदेंगे या नहीं खरीदेंगे चुनेंगे या फिर नहीं चुनेंगे अपनी बात सुनाने का अधिकार मतलब आप सामान के बारे में जानकारी ले सकते हैं उसे कुछ चीजें बता सकते हैं कि मेरे प्रोडक्ट में क्या-क्या सामिल करो इसमें कौन सी दिक्कत है मुझे क्यों पसंद नहीं आई ये बात आपको बताने का पूरा-पूरा अधिकार इसके अंतरगत दिया गया है सिकायत निवारन का अधिकार यदि कोई दिक्कत है आपको चाहे ओनलाइन माध्यम से खरीदे हो ओफलाइन माध्यम से खरीदे हो तो आप इसकी सिकायत कर सकते हैं आपका ये अधिकार है कानूनी अधिकार है आप इसे दियान रखें उभभोकता सिक्षा का अधिकार एजुकेट किया जाएगा लोगों को वस्तुऊं के बारे में, सेवाओं के बारे में ताकि आप एक बेहतर उभ्भोकता बन पाएं तो आप छे अधिकार को याद कर लें ये पूछा जा सकता है प्रिलिम्स में तो आप इसे ध्यान रखें येदि मेंस में पूछा जाता है तो आप स्टार बनाकर इसे 6 अधिकारों को लिख दें आपको बेहतर माक्स मिलेंगे इसी के अंतरगत उभ्भोक्ता संरक्षन प्राधिकरन इस्थापित करने की बाद की गई है यदि कोई भी ऐसा मामला आता है जिसके अंतरगत उभ्भोक्ताओं के हीतों को नुकसान पहुचता है अधिकारों का उलंगन होता है उनके साथ यानि कि उभ्भोक्ताओं के साथ अनुचित ब्योहार किया जाता है उब्भोकताओं को विज्यापन के माध्यम से ब्रमित करने की कोशिस की जाती है तो आप Central Consumer Protection Authority के पास जा सकते हैं ये आपके हितों को सुरक्षित करने का कारे करेगा यानि कि उब्भोकताओं के अधिकारों को बढ़ावा देने के लिए केंदर सरकार के द्वारा केंदर ये उब्भोकता संड़क्षन ऑथरिटी का निर्मान किया जाएगा तो इसे आप ध्यान रखें कुछ और जो प्रावधान किये गए हैं जिसे आपको समझने और याद रखने की जरूरत है कि आपने बहुत बार देखा होगा कि कोई क्रीम आती है ऐसे दावे किये जाते हैं कि उसको एक बार लगाने के बाद आप गोरे हो जाएंगे यदि आप सावले हैं या तो काले हैं इस प्रकार का भ्रामक विज्यापन अब नहीं आ सकता यदि आता है तो जो उतपादक कमपनी है वो और साथ ही साथ उसको प्रचार करने वाले को पहली बार में 10 लाख रूपिये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है इसके बाद यदि वो विक्ति या फिर संस्थान दुबारा इसी प्रकार का अपराध करता है लोगों को भ्रमित करने की कोशिस करता है तो 50 लाख रूपिये तक का जुर्माना लगाया जा सकता है साथ ही जो उतपादक हैं उनको 2 साल तक कैद की सजा और यदि वो बार बार इसी प्रकार के कोई भी गदेविधी करता है लोगों को भ्रमित करने की कोशिस करता है तो पांच वर्स तक की सजा का प्रावधान भी किया जा सकता है तो इसे भी आप ध्यान रखें ब्रामक विज्यापन के लिए क्या प्रावधान किया गया है इसी के अंतरगत कुछ संस्थान निर्मित करने की बाद की गई है यानि कि जो सिकायत होंगी उन सिकायतों को निप्टाने के लिए अलग-अलग छेत्रों में मतलब जिला, राज्य और केंदर अस्तर पर उभ़ोगता, बिवाद, निवारन, आयोग की स्थापना की जाएगी जो विक्ति होंगे, जो उभभोगता होंगे वो जिला, राज्य या फिर राश्ट अस्तर पर जो निवारन आयोग होंगे उसके अंतरगत कब जा सकते हैं यदि अनुचित या फिर प्रतिबंधित तरीके से ब्यपार किया जा रहा हो, दोस्पुर्ण वस्तु या फिर शेवाओं को बेचा जा रहा हो, खरीदा जा रहा हो, अधिक कीमत वसूला जा रहा हो, या फिर गलत तरीके से कीमत को बताया जा रहा हो, मतलब वस्तु को बनाने में लगा है 10 रूपया लेकिन उसको बिना जरूरत के 15 रूपया बता दिया गया है अगर वास्तुकता के आधार पर जाएं तो 10 ही रूपया होएगा ये 15 रूपया उसका बनाने की कीमत बता रहा है और इस पे जो टैक्स और अन्य चीजों लगा कर इसकी कीमत को वो 25 रूपया बता दे रहा है तो ऐसा नहीं किया जा सकता उसको बताना पड़ेगा कि किस हिसाब से आपने ये कीमत लगाई है यदि इससे पूछा जाता है तो ऐसे ही ऐसी वस्तुओं और सेवाओं के बिक्री के लिए पेशा करना जो जीवन और सुरक्षा के लिए जोखिम परक हो यानि कि कोई भी ऐसे सामान जो किसी के जीवन को नुक्सान पहुचा सकते है सुरक्षा के लिए हानिकारक हो सकते है उन मामलों में यदि कोई संबंदित उत्पाद या फिर कमपनी पकड़ी जाती है किसी का नुक्षान होता है तो वो उभभोकता विवाद निवारन आयोग के पास जा सकता है तो इसे आप ध्यान रखें कब जा सकते हैं अगर हम बात करें स्टेट यानि कि जिला अस्तर पर र उभभोकता विवाद निवारन आयोग की स्थापना की गई है वो उन्ही मामलों को सुनेगा जिसकी कीमत एक करोड रुपया से कम होगा मतलब एक करोड रुपया से लेकर एक करोड तक के जो भी विवाद होंगे उभभोकता मामले से सम्मधित उसका सुनवाई जिला अस्त अस्तर पर निवारित किया जाएगा दूसरा यदि कोई फैसला आता है जिला अस्तर पर उसके बाद उसकी सुनवाई यानि कि उसकी अपील राज्य अस्तर पर भी की जा सकती है राज्य अस्तर पर जो मामला सुनवाई आएगा फैसला होगा उसके बाद केंदर अस्तर पर भी सुनवाई की जा सकती है और यदि केंदर अस्तर पर भी सुनवाई हो जाती है उसका फैसला हो जाता है और इससे किसी को संतुष्टी नहीं है तो वो सुप्रीम कोट भी जा सकता है मिला जुला के तो वही हुआ एक रुपिया के लिए माचीस के लिए कोई जाएगा दस साल त वो कैसे की जानी है मैंने बता दिया सबसे पहले जिला अस्तर पर उसको संतुष्टी नहीं है तो फिर जाएगा राज्य अस्तर पर राज अस्तर पर संतुष्टी नहीं है तो जाएगा केंदर अस्तर पर और केंदर अस्तर के बाद अंतिम रूप से जाएगा सुप्रीम कोर्ट के पास तो ये अपील का प्रावधान है इसे भी आप ध्यान रखें एक अन्य प्रावधान भी किया गया है और वो ये किया गया है कि यदि विवाद हो जाता है उभोगता और उत्पादर के बीच में तो मध्यस्तता का प्रावधान भी किया जाएगा मतलब जो नुकसान हुआ है किसे वेक्ति का, किसे उभोगता का तो उसको कुछ पैसे compensation इत्यादी दे दिया जाए और मामला को निप्टा दिया जाए ये एक अच्छा प्रावधान किया गया है क्योंकि इससे जो न्यायाले है या फिर जो निवारन तंतर बनाया गया है जिलास्तर पर केंदरस्तन पर राज्यस्तर पर वहाँ पर बोज कम प है और उस gap का फाइदा कुछ ऐसे लोगों के द्वारा उठाया जा सकता है जो लोगों को परिसान करने के लिए जन्म लेते हैं तो ये एक नुक्सान वाली बात है तो ये ध्यान रखेंगे ये इस कानून के अंतरगत ये कहा गया है कि जो मध्यस्ता का प्रावधान किया ज है मतलब मध्यस्ता करने के लिए आप इस प्रावधान इस अधिनियम के अंतरगत जो एक संगठन होगा उस संगठन से इतर आप मध्यस्ता का प्रावधान नहीं कर सकते ये एक साकरात्मक बात है तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे एक अन्यवाद जो इसके अंतरगत की गई है वो e-commerce यानि कि online जो समानों को बेचा जाता है उनके लिए इनके अंतरगत दो चीजों का प्रावधान किया गया है सबसे पहले कोई भी बेक्ती उभ्भोगता कोई भी बेक्ती या फिर कोई भी उभ्भोगता यदि उत्पाद खरीदता है और खरीदने के बाद वो किसी भी मामले को लेकर सिकायत करता है तो 48 आउर के अंतरगत मतलब 48 घंटे के अंतरगत उसके सिकायत को सुनना होगा रजिस्टर करना होगा ये एक महतरपुन प्रावधान है ये 48 घंटे की समय सीमा आपको याद रखनी है दूसरा प पड़ेगा क्या वो चाइना से निर्मित होके आया है और भारत में बेचा जा रहा है क्या वो अमेरिका से बन कर आया है और भारत में बेचा जा रहा है क्या वो सामान जो बनाया गया है उस सामान के कौन से कौन से ऐसे उत्पाद है जैसे कि माल लेते हैं एक मोबाइल फोन बनाया गया तो उस mobile phone के अंतरगत क्या भारत में केवल assembling का कारे किया गया है उसकी जितने भी सामान है वो कहां कहां से आये हैं उसका camera उसका जो भी equipment है वो कहां से आये हैं इन सारे चीजों को लिखना पड़ेगा बताना पड़ेगा तो ये एक महत्वपुन प्रावधान किया गया है इसे आप ध्यान रखेंगे दो प्रावधान online के अंतरगत किया गया है सिकायत निवारन के लिए समय सीमा और country of origin जो उतपाद का है उसको बताना आउशक है अंतिम प्रावधान जो इसके अंतरगत किया गया है वो ये फ्रेंड्स आपने बहुत बार देखा होगा या फिर आपके साथ हुआ होगा कि यदि आप किसी सामान को खरीदने के लिए जाते हैं तो उसके बाद यदि आपने किसी दुकान से जाके सामान को खरीदा और वो घर लेकर जाते हैं आपने देखा कि वहाँ पर खराब सामान है या फिर उसमें तूटे फूटेज हैं तो आप जाएंगे उसे रिटर्न करने के लिए तो वो कहेगा कि हम नहीं जानते क्योंकि ये पैकेट बंद था तो ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है अब ऐसा नहीं हो सकता यदि वस्तुष खराब है आपने किसी दुकान से खरीदा अब आप सिकायद दर्ज करेंगे ये आपके हीतों को सुरक्षित करने के लिए किया गया प्रावधान है जो आपको अधिकार दिया गया है आप उसे रिटर्न करेंगे और उसको रिटर्न करना पड़ेगा जो रिटेल सेलर होते हैं यानि कि जो खुदरास्तर पर भेजते हैं यदि वो ऐसे वस्तूं को पाते हैं तो जो थोक विक्रिता है उसके पास उसे भेज सकते हैं और जो थोक विक्रिता है वो उसे जो उत्पादक है उसके पास भेज सकता है कहने का ये मतलब है जो उत्पाद होंगे उनकी जिम्मेदारी तीन लोगों को दिया गया है चाहे वो सेवा उपलब्द करवा रहे हो या फिर वस्तू उपलब्द करा रहे हो एक तो खुद उतपादक दूसरा सेवा परदाता यानि कि जो एक अस्थान से दूसरे अस्थान तर लेकर जा रहा है और तीसरा जो उसको बेच रहा है तो तीनों लोगों को इसके अंतरगत जिम्यदाठ हराया गया है किसका किसी भी उत्पाद खा तो इसे आप ध्यान रखें तो ये फ्रेंड्स हमारा आज का डिसकुसन था आई होप आपने इसे समझा होगा इसे संबंदि जो भी प्रावधा और इंडियन एक्सप्रेस इन सब में इससे संबंदित आर्टिकल छपने लगेंगे तो आप इसे ध्यान रखें आपने इसे समझ लिया है अब आपको न्यूस पेपर में जो भी प्रावधान जो भी डिसकुसन आएगा उसे समझने में भी मदद मिलेगी ये डिसकुसन दोनों में ही काम आएगा तो हम आज की अपने डिसकुसन को यही रोकते हैं आप हमारे साथ बने रहिए थाइंक्यू थाइंक्यू वेरी मच